हेलो बच्चों, आज हम NCERT class third English का chapter thestoryoftheroad करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। It is early morning, सुबह सुबह का समय है। The road is asleep, जो रोड है वो सो रही है। एवरीथिंग इज क्वाइट, सब कुछ शांत है। बट लिसन, लेकिन सुनो। The birds are calling softly, लेकिन जो बर्ड्स हैं वो सॉफ्टली यानी कि सॉफ्ट आवाज़ में कुछ बोल रही हैं। Chirp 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 says sparrow, sparrow ने क्या कहा? स्पैरो ने कहा चिर्प चिर्प चिर्प। जो स्पैरो का साउंड होता है वो चिर्प होता है, तो उसी आवाज़ में स्पैरो बोल रही है। Chirp chirp chirp, caw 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 said the crow. फिर क्रो ने कहा caw caw caw, caw caw caw, wake up wake up, जाग जाओ जाग जाओ। किसको जगा रहे हैं ये? ये जगा रहे हैं रोड को। Here is someone else now, अब यहाँ पे कोई और भी है, वो कौन है? Tringaling tringaling, it is the newspaper boy. ये है न्यूज़पेपर बॉय जो अपनी साइकिल से ट्रिंगलिंग ट्रिंगलिंग का साउंड कर रहा है। तो बच्चों इस पिक्चर में देखो, ये एक न्यूज़पेपर बॉय है जो कि रोड से आ रहा है। अब रोड जाग चुकी है, लेकिन ये बात किसी को पता नहीं है। सब सोच रहे हैं कि अभी भी रोड सोई हुई है। Tringaling tringaling says his bicycle, उसकी बाइसिकल ने आवाज़ की है tringaling tringaling, tringaling wake up, जाग जाओ। Chirp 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 says the sparrow, chirp chirp, caw caw says the crow, wake up. तो ये सब अपनी अपनी आवाज़ में कह रहे हैं रोड को जाग जाओ। Who is this coming now, और अब कौन आ रहा है? It is the vegetable man, ये वेजिटेबल मैन है, सब्जी बेचने वाला। Peas, cauliflowers, cabbage says the vegetable man. और वेजिटेबल मैन के पास कौन कौन सी सब्जियां हैं? वो क्या बोल रहा है? उसके पास है पीस, मटर, कॉलीफ्लावर होता है, फूल गोभी, कैबेज होता है, पत्ता गोभी। इन सब्जियों के नाम लेकर वो आवाज़ लगा रहा है। पटेटोज़, कुकुम्बर्स, रेडिश, कैरेट्स। और उसके पास दूसरी सब्जियां कौन सी हैं? उसके पास पटेटोज़ है, आलू, कुकुम्बर्स हैं, खीरे, रेडिश होते हैं मूली और कैरेट्स, गाजर। Caw says the crow, wake up. उसके बाद फिर से जो क्रो है, कौवा है, उसने आवाज़ लगाई वेकअप, जाग जाओ। Chirp chirp says the sparrow. उसके बाद स्पैरो ने फिर से बोला chirp chirp. Tramp tramp tramp, chatter chatter chatter, who are these. अब जो साउंड आ रहा है वो आ रहा है ट्रैम्प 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 का और चैटर चैटर चैटर। चैटर चैटर मतलब किसी के बात करने की। अब कौन है?
They are children going to school ये स्कूल जाने वाले बच्चे हैं। Chatter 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 talk the school children जो स्कूल जा रहे बच्चे हैं, वो चैटर चैटर करके बातें कर रहे हैं। मतलब हमको पता तो लग रहा है कि वे बातें कर रहे हैं, लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो ऐसे साउंड को कहते हैं chatter. Tramp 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 go their shoes और जो उनके शूज़ हैं, उनमें से ट्रैम्प ट्रैम्प की आवाज़ आ रही। Peas carrots cabbage calls the vegetable man और वेजिटेबल मैन फिर से अपनी सब्जियों को बेचने के लिए बार बार बोल रहा है कि पीस कैरेट कैबेज उसके बाद चिर्प चिर्प की आवाज़ आई। ये फिर स्पैरो बोली, फिर caw caw say the crow wake up उसके बाद फिर कौवे ने कहा, जाग जाओ। Caw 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 say the crow caw caw wake up तो कौवा बहुत शोर मचा रहा है और बार बार रोड को बोल रहा है कि जाग जाओ जाग जाओ जाग जाओ। उसके बाद वेकअप जाग जाओ आस्क the road फिर रोड ने पूछा, क्या? ऐसे कह रहे हो कि जाग जाओ? Can't you see you foolish bird मूर्ख पक्षी, क्या तुमको दिखाई नहीं देता? I am wide awake मैं पहले से ही जागी हुई हूँ। तो यहाँ पे रोड हमारी जागी हुई है, लेकिन जो पक्षी है, क्रो है, उसको लगता है कि रोड हमारी सो रही है। अब इसमें न्यू वर्ड्स कौन से हैं? इसमें है न्यूज़पेपर, कुकुम्बर। न्यूज़पेपर कहते हैं अखबार को, कुकुम्बर होते हैं खीरे। कैबेज होती है पत्ता गोभी, पोटैटोज़ आलू, रेडिश होती है मूली, कॉलीफ्लावर फूल गोभी और फुलिस कहते हैं मूर्ख को। नेक्स्ट है reading is fun. Reading is fun में जो हमारा फ़र्स्ट क्वेश्चन है वो है what sound do you hear on the road in the morning. Morning में रोड पर आपको कौन सा साउंड सुनाई देता है? In the morning we hear the sounds of birds, newspaper boy, vegetable man, school going children etcetera on the road. तो मॉर्निंग में हमको जो साउंड सुनाई देता है वो होता है बर्ड्स का, न्यूज़पेपर बॉय का और वेजिटेबल मैन का। उसके बाद जो स्कूल जाने वाले बच्चे होते हैं उनका। इसके अलावा भी बहुत सारे साउंड होते हैं जो हमको रोड पर सुबह सुबह सुनाई देते हैं। सेकंड है what is the vegetable man selling. Vegetable man क्या बेच रहा है? The vegetable man is selling different types of vegetables such as peas, cauliflowers, potatoes, radish, carrots, cabbage etcetera. तो जो वेजिटेबल मैन है वो अलग अलग तरह की सब्जियां बेच रहा है, जैसे कि मटर है, फूल गोभी है, आलू है, मूली है, गाजर है, पत्ता गोभी है और इसी तरह की और सब्जियां। नेक्स्ट है why is the road annoyed with the crow. जो हमारी रोड है वो क्रो की वजह से, क्रो की आवाज़ की वजह से परेशान क्यों हो गई, चिढ़ क्यों गई? The road is annoyed with the crow because he is waking up the road again and again. क्योंकि जो क्रो था वो रोड को बार बार जगा रहा था। But the reality is that the road is already wide awake. जबकि रियलिटी ये थी कि जो हमारी रोड है वो ऑलरेडी जागी हुई थी, लेकिन क्रो को ये बात पता नहीं थी और वो बार बार उसको जागने के लिए कह रहा है। Talk time.
स्टॉप, लुक, लिसन, रुको, देखो, सुनो। Stop, look, listen before you cross the street. जब भी आपको स्ट्रीट या फिर रोड क्रॉस करनी हो तो सबसे पहले रुको, उसके बाद दोनों तरफ देखो, उसके बाद सुनो, कोई साउंड तो नहीं आ रहा है किसी व्हीकल का। Use your eyes, use your ears, अपनी आंखें इस्तेमाल करो और अपने कान इस्तेमाल करो। And then use your feet, और उसके बाद अपने फीट इस्तेमाल करो। और हमेशा हमको रोड जेब्रा क्रॉसिंग से ही क्रॉस करनी चाहिए। ये हमारा जेब्रा क्रॉसिंग है, ये आपने देखा होगा। नेक्स्ट है, can you make the sound which you hear when you walk on the road. जब आप रोड पे चलते हो और जो साउंड आप सुनते हो, क्या आप उसकी नकल कर सकते हो? अगर कर सकते हो तो आपको अपनी क्लास में ये सब करके दिखाना है, अपने दोस्तों से इस बारे में बात करनी है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमको कैन और कैन नॉट का यूज़ करना है। जैसे I dash hear the sound of car, car का साउंड मैं सुन सकता हूँ या नहीं सुन सकता हूँ? अगर मैं सुन सकता हूँ तो कैन, अदरवाइज कैन नॉट। तो आप सुन सकते हैं तो कार का जो साउंड होता है वो तो सभी सुन सकते हैं, तो आप यहाँ पे कैन लिख देंगे। उसके बाद है I dash hear the train whistle, train की जो विसल होती है उसको भी सब सुन सकते हैं, तो यहाँ पर आप कैन लिखेंगे। I dash hear the wind blow, जो हवा चल रही है उसका साउंड तो सुनाई नहीं देता है, इसलिए आप यहाँ पर कैन नॉट लिखोगे। उसके बाद है I dash hear the clock, जो हमारी घड़ी होती है, किसी की घड़ी ज़ोर से आवाज़ करती है टिक टिक, किसी की आवाज़ कम करती है, तो उसको आप सुन भी सकते हो और नहीं भी सुन सकते हो। अगर आपकी घड़ी तेज़ आवाज़ कर सकती है तो आप कैन लिख सकते हैं यहाँ पे, और अगर आपको अपनी घड़ी की आवाज़ सुनाई नहीं देती है तो फिर आप कैन नॉट यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद है I dash hear the sound of feet, जो पैरों की आवाज़ होती है, चलने की आवाज़ होती है, वो आप सुन सकते हो तो आप यहाँ पर कैन लिख सकते हो, और अगर आप नहीं सुन सकते तो फिर आप यहाँ पर कैन नॉट लिख सकते हो। I dash hear the sound of moving the chair, chair move करने का साउंड आप सुन सकते हैं या नहीं सुन सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पर लिखना है कैन या फिर कैन नॉट, जो भी आपके लिए सही हो। I dash hear the dog barking, जो कुत्ते भौंकते हैं उसका साउंड तो आप डेफिनेटली सुन सकते हैं, तो इसलिए आप यहाँ पर कैन लिख सकते हैं। आगे आपको यहाँ पर एक पिक्चर दी गई है, इस पिक्चर में आप क्या-क्या देख सकते हैं उसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे कि I can see a tree, मैं एक ट्री देख सकता हूँ। I can see different types of vehicles running on the road, road पर चल रहे अलग अलग टाइप के जो व्हीकल्स हैं वे देख सकता हूँ। I can see a zebra crossing, एक जिब्रा क्रॉसिंग देख सकता हूँ। I can see the sky, और स्काई को देख सकता हूँ। उसके अलावा आप यहाँ पर एक वाटर बॉडी भी देख सकते हैं, आप ये भी लिख सकते हैं।
एंबुलेंस है, एंबुलेंस के बारे में आप लिख सकते हैं I can see an ambulance. उसके बाद यहाँ पे दो ट्रक है, आप लिख सकते हैं I can see two trucks. यहाँ पे एक रेड कार है, आप लिख सकते हैं I can see a red car. ऐसे ही आप जो भी इस पिक्चर में देख रहे हैं आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पर लिख सकते हैं। तो बच्चों ये हमारी वीडियो कंप्लीट हो गई है। I hope आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बच्चों, बाय।